नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन प्रोड्यूस देखने वाले हर किसान भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा, हाँ दोस्तों दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का। लेकिन दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय मुर्गी पालन का यह गर्मियों के मौसम में दिक्कत आता है, क्योंकि दोस्तों गर्मियों के मौसम में मुर्गियों को दिया जाने वाला फीड यानी गेहूं, ज्वार, मकाई, बाजरा, चावल, इनका इस्तेमाल करने से मुर्गियों में दिक्कतों का प्रतिशत बढ़ जाता है। ऐसे में फिर दोस्तों आप डर जाते हो, सहम जाते हो कि आपको लगता है कि अगर मेरा फीड मैनेजमेंट फेल हो गया तो मुझे वहां पर लॉस हो सकता है। लेकिन दोस्तों गर्मियों के मौसम में मुर्गियों को कौन सा फीड देना चाहिए, कैसा फीड देना चाहिए कि जिसके माध्यम से आपका फीड का खर्चा कम हो जाएगा, जिस माध्यम से आपकी मुर्गी तंदुरुस्त रहेगी, सेहतमंद रहेगी और ज्यादा से ज्यादा आपको मुनाफा दे पाएगी। इसी कड़ी के अंतर्गत दोस्तों मैं लेकर आया हूं दोस्तों दुनिया की अद्भुत संकल्पना जिसका नाम है दोस्तों अपोजिट फीड मेथड। हाँ दोस्तों, यह मेथड इंडियन मुर्गी पालन की ही देन होगी और इस मेथड का इस्तेमाल करने से भारतवर्ष की मुर्गी पालन का व्यवसाय करने वाली जो मेरी जनसंख्या है दोस्तों लाभान्वित हो जाएगी। ऐसे में दोस्तों अपोजिट फीड मेथड यह संकल्पना क्या है, यह संकल्पना किस तरह से इस्तेमाल में लाई जा सकती है और आपके लिए खुशी की खबर की इस संकल्पना को इंप्लीमेंट करने के लिए ना डिग्री की आवश्यकता है ना डिप्लोमे की आवश्यकता है और इसके लिए जीरो प्रतिशत खर्चा है दोस्तों। इसलिए दोस्तों गर्मियों के मौसम में आप भी दिक्कत में आ चुके हैं और आपको भी डर लग रहा है कि फीड मैनेजमेंट कैसे करूं, तो दोस्तों आपकी सभी समस्याओं का सॉल्यूशन लेकर हाजिर हूं। लेकिन यह प्रस्तुत वीडियो जो विस्तृत जानकारी आपको प्रदान करेगा, अगर इसका सही तरीके से इंप्लीमेंट कर लोगे तो 100% दोस्तों गर्मियों के मौसम में आपकी हर दिक्कत दूर हो जाएगी। इसलिए दोस्तों वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। पसंद आया तो लाइक कीजिए, किसान और मुर्गी पालक भाइयों के पास पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का आप इस्तेमाल भी कर सकते हो। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना, तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं। दोस्तों आप सभी को मैं अपना मानता हूं, मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा।
तो क्या है दोस्तों गर्मियों के मौसम के लिए अपोजिट फीड मेथड। दोस्तों पहले ही आपको बताता हूं कि यह मेथड 12 माह आप इस्तेमाल कर सकते हो। बहुत ही कारगर मेथड है दोस्तों। इसका इस्तेमाल करने से मुर्गी पालन के फार्म पर 50 से लेकर 70% बीमारी आने का डर खत्म हो जाता है और साथ ही में हमारी मुर्गियों की ग्रोथ अच्छी होती है, चूज़ों का प्रोडक्शन अच्छा होता है और हम दिन दुगनी रात चौगुनी प्रोग्रेस भी पा सकते हैं और फीड का खर्चा तो कम होकर ही रहेगा। तो चलो दोस्तों, पहले गर्मियों में मुर्गियों को दिक्कत कौन से आती है समझते हैं, उसके बाद इस फीड मेथड का इस्तेमाल किस तरह से करना है आपको समझाता हूँ। तो गर्मियों के मौसम में मौसम की कुछ दुश्वारियाँ होती है दोस्तों कि जैसे में गर्मियों के मौसम में बहुत ज़्यादा हीट बढ़ती है दोस्तों, तापमान कभी-कभी 40-45 डिग्री सेल्सियस से ऊपर चला जाता है, लेकिन बढ़ने वाला तापमान मुर्गी तो सह नहीं पाती है दोस्तों। ऐसे में मुर्गी मरने का डर लगा रहता है। ऐसे में दोस्तों मुर्गियों की शरीर रचना को समझ लीजिए। मुर्गियां एक इस तरह की उनकी शरीर की वहाँ पर रचना होती है कि ठंडे जिस्म किस्म की मुर्गी होती है दोस्तों। और इस मुर्गी में दिक्कत कहाँ होती है तो देखिए दोस्तों, दिक्कत की शुरुआत वहाँ पर होती है कि मुर्गियाँ अपने शरीर से पसीना बाहर निकाल नहीं पाती है। अभी पसीना बाहर निकलता तो नहीं है, अगर पसीना बाहर नहीं निकलता है तो मुझे बताइए कि मुर्गियों के शरीर का तापमान कम नहीं हो पाता है और तापमान कम नहीं होता है तो मुर्गियों के शरीर में वहाँ पर गर्मी बढ़ने के कारणवश हार्ट फेलियर का शिकार हो, लू लगना हो, इससे मुर्गियाँ मर जाती है। और आपको पता है कि सूरज के रोशनी को तो ढक नहीं सकते, लेकिन फीड मैनेजमेंट में बदलाव करके इसका सॉल्यूशन निकल सकता है। और ऐसे में दोस्तों आपको अपोजिट फीड मेथड बहुत ही कारगर साबित हो सकती है। तो देखिए दोस्तों, अपोजिट फीड मेथड इसका यहाँ पर किस तरह से कारगर हो सकती है, इससे पहले अपोजिट फीड मेथड है क्या समझ लीजिए। दोस्तों इस मेथड का जो मूल और आप वहाँ पर बेसिक कंसेप्ट को देखोगे तो यहाँ पर क्या है कि हमारे हिसाब से जो हमने रिसर्च किया उसमें यह बात हमको देखने को मिली कि मुर्गियों को अगर आप अपोजिट खाना खिलाते हो कुदरत के तौर पर तो दोस्तों आप सफल हो पाते हो। जैसे गर्मियों के मौसम में मुर्गियों के शरीर के अंदर गर्मी है, बाहरी वातावरण में गर्मी है, सूरज की रोशनी में गर्मी है, यानी कि गर्मी का प्रतिशत बहुत ज़्यादा है। और ऐसे में आप मुर्गी को गर्मियों का फीड खिलाओगे जिससे कि आपकी मुर्गियों के शरीर की गर्मी और बढ़ जाएगी और मुर्गी मर जाएगी। ऐसे में आपको करना क्या है, अपोजिट फीड मेथड क्या बताती है कि जैसा मौसम है उससे विपरीत फीड आपको मुर्गियों को देना है। यानी कि दोस्तों मौसम में बहुत ज़्यादा गर्माहट है तो मुर्गियों के शरीर में ठंडाहट लाने वाला फीड आपको देना चाहिए। इसमें फिर दोस्तों फीड मैनेजमेंट कैसी होनी चाहिए, अगर एक मुर्गी प्रतिदिन 100 ग्राम के करीब करीब फीड का कंजम्पशन करती है यानी फीड खाती है तो इस 100 ग्राम में से आपको तकरीबन 60 से लेकर 80 ग्राम तक गीला फीड देना है। गीला का मतलब गेहूं भिगोया, चावल भिगोया, ऐसा नहीं। जिस फीड के अंदर अपने आप पानी का प्रतिशत होता है उस फीड को गीला फीड कह सकते हैं।
यह फीड हरी सब्जियां में होता है, हरी पत्ती वाले सब्जियों में होता है। यह फीड वाटरमेलन यानी तरबूजा, खरबूजा, ककड़ी इनमें होता है। पानी का प्रतिशत सबसे ज़्यादा जिस फीड में है उसका आप इस्तेमाल कर सकते हो। इसके लिए आपको आपके यहाँ से नज़दीक में जो वहाँ पर जो दोस्तों सब्जी मंडी दिखाई देंगी वहाँ पर जाइए आप। जाने के बाद वहाँ पर सबसे सस्ता, सबसे ज़्यादा पानी जिसमें है वह फीड खरीद कर लाए। और फीड बोले तो वेस्टेज, यहाँ पर दोस्तों जो वेस्टेज मटेरियल है उसका ही कलेक्शन करना है, घर पर लाना है दोस्तों। और इस माध्यम से आपको वहाँ पर बहुत गंदा है छोड़ देना है, जो अच्छा खासा है उसको कट करके, डिवाइडेशन करके, क्लासिफिकेशन करके आपको मुर्गियों को खिलाना है। अभी कोई कोई कहेगा सर मैं गांव देहात में रहता हूँ, हफ्ते वाला एक बाज़ार रहता है, तो मैं हर दिन यह फीड कहाँ से प्रोवाइड कर पाऊँ? तो दिक्कत तो बड़ी है आपकी, दिक्कत तो सही है। फिर ऐसे में आप क्या कीजिए दोस्तों, आपको एक बहुत ही आसान चीज़ बताता हूँ। आपको करना क्या है दोस्तों कि वहाँ पर अपने ही जो है दोस्तों खेती बाड़ी की थोड़ी जगह लेकर मकई हो, उसके साथ ही आप जो छोटे-छोटे दूसरे अनाज होते हैं कि जिसमें आप घास लगा दीजिए, कौन सी मेथी घास लगा दीजिए, हाथी घास लगा दीजिए, आप उसके साथ दशरथ घास बोल के आती है और आपके एरिया में जो घास मिलती है उसको लगा दीजिए। घास बढ़ोतरी बहुत स्पीडली होती है और ये कट करके डालते गए तो मुर्गियों को भी फीड मिलेगा, घर का घर, घर का घर पर ही फीड तैयार हो जाएगा और बहुत सस्ते में सफलता की कुंजी आपको मिल जाएगी। ऐसा फीड देने से मुर्गियों के शरीर का पानी का प्रतिशत बढ़ जाएगा, मुर्गियों को गर्मियों के खिलाफ लड़ने की क्षमता मिल जाएगी, मुर्गियों का पेट भर जाएगा, पानी पर्याप्त मिलने से लू लगने की संभावना हमेशा हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। इससे मुर्गियां बीमार नहीं गिरेगी, तंदुरुस्त होगी तो अंडों का प्रोडक्शन बढ़ेगा, तो मुर्गियों की ग्रोथ बढ़ेगी और आपका फार्म आपको दिन दुगनी रात चौगुनी प्रोग्रेस करके देगा। अपोजिट फीड मेथड में अगर इस तरह से आपने घर पर ही वहां पर फीड को निर्माण कर लिया तो आपका 80% तक फीड का खर्चा घट जाता है। मुझे बताइए 80% फीड घटने का होने वाला मुनाफा आप कैलकुलेट कर पाओगे, यानी कि हमारा पूरा मुर्गी पालन का व्यवसाय ही जीरो बजट हो जाएगा। बातें आसान होती है, बातें छोटी होती है, लेकिन समझदार को इशारा काफ़ी है कि जिसे करना है उसको समझ में आ चुका है कि क्या करना है क्या नहीं करना है। और एक बात होती है दोस्तों कि आपको करना होगा तो आप कारण मत बताइए और करना नहीं होगा तो आप वहां पर कारण बता सकते हो। इसलिए आपको करना है तो करते चलिए, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, तो आप उस मंजिल तक पहुंच ही जाओगे। तो इस तरह के इस तरीके से आप 12 माह में अपोजिट फीड मेथड का इस्तेमाल कीजिए दोस्तों। और आपसे विनती करता हूँ, गर्मियों के मौसम में मुर्गियों के शरीर में गर्मी बढ़ाने वाले पदार्थों का इस्तेमाल मत कीजिए, जैसे कि आप वहाँ पर लहसुन, उसके बाद अदरक, गुड़, पानी, उसके बाद आप सूखा फीड जिसमें गेहूं, ज्वार, मकाई, बाजरा और चावल, इनका इस्तेमाल बहुत ही कम कर दीजिए।
और साथ ही में मछली वेस्टेज, चिकन वेस्टेज, इनका इस्तेमाल भी आप ना करें। होटल, हॉस्टल, रेस्टोरेंट से लाया जाने वाला फीड, इसका भी इस्तेमाल कम करें। बस गर्मियों के मौसम में इतनी सावधानी बरत ली तो मुझे नहीं लगता कि आपको कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। इस तरह से काम कीजिए दोस्तों, सौ प्रतिशत आप सफल हो जाओगे। इसके बारे में आपका कोई सवाल हो, कुछ आपको मुझसे पूछना हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप लिखकर पूछ सकते हो। पसंद आया होगा यह वीडियो तो लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसे एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर आपको मिलता रहूँगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।